अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब। तो कैसे हैं मेरे भाइयों? अभी इस वीडियो में आपको लॉकडाउन के बारे में बताऊंगा। सऊदी अरब की तरफ से बताया गया है लॉकडाउन लगेगा या नहीं लगेगा। इसके साथ साथ एयर इंडिया की फ्लाइट के बारे में बताऊंगा कि उन्होंने लेट बताया सऊदी के बारे में, ओमान के बारे में और सारी जगहों के फ्लाइट के बारे में। तो अभी मैं आपको इस वीडियो में वही शेयर करूंगा, तो आप वीडियो पूरा देखना। तो जैसा कि आप सबको पता है कि फ्लाइट बंद हो गई सऊदी अरब की और सारे जो भी जमीनी रास्ता है, पानी का रास्ता है, बॉर्डर है, सब बंद हो गया। तो लोगों के जहन में बैठ गया जो सऊदी अरब में लोग हैं कि फिर से लॉकडाउन लग जाएगा। तो उसी को क्लियरेंस करते हुए स्वास्थ्य मंत्री जो सऊदी अरब के, उन्होंने सबक वेबसाइट को बताया सऊदी अरब में कोरोना वायरस जो है एक नॉर्मल पोजीशन पे है, मतलब कि जीरो टाइप मान लो कि ज्यादा बीमारी नहीं निकल रहा है। आज भी, आज आप 22 दिसंबर है तो आज भी 180 केस निकले हैं, रिकवरी रेट भी उतना ही है, तो यहाँ पे केस कम है। यहाँ पर यह भी पूछा गया कि नया वायरस जो ब्रिटेन में आया और भी देशों में आया, यूरोपीय देशों में, क्या वो वायरस सऊदी अरब में आया? तो इसके बारे में जवाब देते हुए इन्होंने कहा लॉकडाउन के बारे में और नया वायरस के बारे में कि सऊदी अरब में कोरोना वायरस अपना कंट्रोल में है। डॉक्टर अब्दुल्ला असीरी ने कहा कि नए कोरोना वायरस के कारण वर्तमान में, मतलब कि आने वाले दिनों में लॉकडाउन लगेगा या नहीं लगेगा, तो इन्होंने कहा लॉकडाउन की कोई भी संभावना नहीं है, मतलब लॉकडाउन नहीं लगेगा। इसके बाद यह कि नया वायरस जो है, जो आया है, वो सऊदी अरब में अब तक नहीं दिखा है, ना सऊदी अरब में उस नए वायरस की पहचान की गई है। मतलब कि नया वाला जो वायरस है, पता नहीं ये कोविड नाइन्टीन प्रो है या मैक्स है या क्या है, मैं नाम भी भूल गया हूँ, ये वायरस सऊदी अरब में नहीं दिखा है। तो यहाँ पे इनके कहने का मतलब ये जो सारा रास्ता बंद हुआ, सब कुछ बंद हुआ, ये इसीलिए बंद किया कि लॉकडाउन की संभावना सऊदी अरब में ना आए। तो भाई सऊदी अरब में लॉकडाउन नहीं लगेगा, जैसे जो सारा सिस्टम चल रहा है वो चल रहा है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं एयर इंडिया के ट्वीट का। तो स्क्रीनशॉट आप देख सकते हो, एयर इंडिया बहुत सोच समझ के, शायद भूल गई थी तब ट्वीट की है। ये एयर इंडिया एक्सप्रेस का ट्वीट है। इन्होंने कहा है कि सऊदी अरब ने रेस्ट्रिक्शन लगा दिया है, सारे कंट्रियों को ऐसे ऐसे फ्लाइट बंद कर दी है, लेकिन इनको जस्ट now पे बताना चाहिए था ट्वीट करके, लेकिन ये कब बताते हैं, 22 घंटे के बाद, क्योंकि 22 घंटे तक लोग टिकट बुकिंग करा लेंगे, जिनको पता नहीं है पैसा फंस जाएगा। इनका यही यही जो है ना फ्रॉडिंग वाला काम, यही गलत है, ठीक है। इसके बाद ओमान की फ्लाइट बंद हो गई, कुवैत की फ्लाइट बंद हो गई, अभी कतर बचा हुआ, वो भी पता नहीं आजकल में कहीं बंद हो जाए। तो लगभग सभी देशों ने, नेपाल ने भी, सभी देशों ने फ्लाइटें बंद कर दी। लगभग लगभग देखा जाए तो पूरे देश में फ्लाइटें बंद हो गई है, सबने अपने अपने देश की कंट्री की फ्लाइट बंद कर दी है। अब यहाँ पर ये ट्वीट देखो आप, इन्होंने एक ट्वीट किया है आज के डेट में कि जो फ्लाइट कैंसिल हुई है या सस्पेंड हुई है फ्लाइट ओमान की, सऊदी अरबिया की या फिर यूके की, तो ये सारी फ्लाइट्स का जो टिकट है एयर इंडिया बोल रहा है कि हम इसे रीशेड्यूल कर देंगे खुद ही। मतलब कि आप एक बार रीशेड्यूल करके डेट चेंज कर सकते हो। ये कब तक सस्पेंड है फ्लाइट? बाईस दिसंबर से लेकर के उनतीस दिसंबर तक। मतलब कि सऊदी का तो आप लोगों को पता है कि पंद्रह दिन तक भाई रीशेड्यूल, मतलब कि वंदे भारत मिशन की फ्लाइट सऊदी अरब से नहीं जाएगी अभी इस टाइम पे। तो यहाँ पे वही बोल रहे हैं कि अगर आपने वंदे भारत मिशन का टिकट वगैरह बुक कराया हुआ है, ठीक है, एयर इंडिया का, तो आप टिकट का डेट चेंज कर सकते हो। यहाँ पर ये खुद ही बोल रहे हैं, ठीक है। तो इन्होंने ट्वीट करके पहले बता दिया, आप ट्वीट चेक कर सकते हो। अगर आपको अभी भी कोई सवाल लगता है तो जहां से आपने टिकट लिया वहां से जाके पूछ सकते हो। नॉर्मल फ्लाइट, अब लोगों का ये भी सवाल है जावेद भाई क्या दुबई फ्लाइट जा रही है इंडिया से? इंडिया से फ्लाइट दुबई जा रही है, दुबई से फ्लाइट इंडिया आ रही है। अभी तक यहाँ पर कोई भी ट्वीट में नहीं बताया गया कि नहीं जा रही है। आप ट्वीट भी चेक कर सकते हो जाकर के, एयर इंडिया एक्सप्रेस का जाकर ट्विटर हैंडल देखो, वहां पर आपको पता चल जाएगा, ठीक है। अभी कोई भी टिकट विकट किसी भी ट्रैवल वाले से कहीं से भी टिकट बुक मत कराओ। अगर आपने टिकट बुक कराया है, करा लिया है या करवा चुके थे और आप नहीं जा सके हो, दुबई में हो या सऊदी में हो, वो टिकट आप अपने अपने ट्रैवल एजेंट से दोबारा से एक्सचेंज करा लेना जब फ्लाइट यहाँ पर शुरू हो जाएंगी, ठीक है। अगर आपके पास सऊदी एयरलाइंस का टिकट है तो उन्होंने ट्वीट करके बताया था, वेबसाइट पे भी बताया था कि जिनका टिकट सऊदी एयरलाइंस का है वो सऊदी एयरलाइंस के ऑफिस में जाकर के या ट्रैवल वाले से जाकर के टिकट का डेट चेंज करा लो या टिकट का रिफंड ले लो, आपसे कोई भी चार्ज नहीं लिया जाएगा। अगर आपको नेक्स्ट डे मतलब कि जब फ्लाइटें खुल जाती हैं तब आप टिकट लेते हो तो कोई भी आपसे एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लिया जाएगा, ये सऊदी एयरलाइंस ने बताया है। कल के वीडियो में बहुत सारा कमेंट ये भी था, जावेद भाई मेरा exit खत्म होने वाला है, मैंने इमरजेंसी में घर जाना था, exit लगाया, छुट्टी लगाया, भाई अब क्या होगा मेरा? तो भाई ये सऊदी गवर्नमेंट ने ये बैन लगाया है, सस्पेंड किया है, टेम्परेरी बैन है, ठीक है। आपने अपनी मर्जी से नहीं रुके हो सऊदी में, ठीक है, तो बेफिक्र रहिए, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। जैसे मान लो कि आपका exit खुरूज दो तीन दिन में खत्म होने वाला है। क्यों खत्म होने वाला भाई? खुरूज का वैलिडिटी साठ दिन होता है, साठ दिन के अंदर में आप नहीं जाते हो तो आपको फिर से प्रॉब्लम हो सकती है, आपको दोबारा से सारा प्रोसेस जाकर के फिर से करना होगा। लेकिन इस वक्त अगर मान लो कि आपके खुरूज में दस दिन टाइम बाकी था और आप अभी फंस गए हो तो आपको कोई परेशानी वाली बात नहीं है, तो वो खुरूज आपका एक्सपायर नहीं होगा, क्योंकि इन्होंने बैन लगाया ना, हम तो जाने के लिए तैयार थे, किसी वजह से रुके हुए थे, हम जाने के तैयार थे, बैन लग गया, सीधी बात है भाई, कोई दिक्कत नहीं है। छुट्टी वाले भाई आप छुट्टी जाने वाले तो आप कैंसिल करा लो छुट्टी, या इंतजार करो पंद्रह दिन, या काम करते रहो, ठीक है। बाद में कफिल को बोलना कि अपना मेरा छुट्टी बढ़ा दीजिए फिर से, समझ रहे हो आप। हमारे एक भाई का सवाल था, मैं बता देता हूँ लास्ट लास्ट तक में, कि जावेद भाई मेरा वीजा फरवरी तक वैलिड है और दुबई में क्वारंटाइन में हूँ, तो क्या मैं सऊदी नहीं आ सकता हूँ? भाई दुबई में आप क्वारंटाइन में हो और तो भाई आप आ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, आपका वीजा वैलिड है तो कोई दिक्कत नहीं, आप आ सकते हो। लेकिन यहाँ पर मैं एक बात और क्लियर कर दूं कि आप लोग इंडिया से दुबई आए हो, विजिट वीज़ा पे, ट्रैवल वीज़ा पे या टूरिस्ट वीज़ा पे। तो दुबई को ये पता है कि आप लोग घूमने आए हो दुबई में, ना कि वहाँ से सऊदी जाने के लिए आए हो, ठीक है। तो अपने अपने इकामा का और छुट्टी का टाइम आगे बढ़वा लो और दुबई का खर्चा तो आपको पे करना पड़ेगा, क्योंकि दुबई को पता नहीं है कि आप कहाँ जाने वाले हो यहाँ से, ठीक है। उनको ये पता है कि आप छुट्टी में आए हो। तो मैंने आपको इसलिए ये कहा कि आपका जो वीज़ा होगा एक महीने का होगा या पंद्रह दिन का होगा, ये भी आप पूछ लो अपना ट्रैवल वाले से, ठीक है। अगर वो पंद्रह दिन का होगा तो उनको एक्सटेंड करना होगा, ठीक है। अब ये पैसा भी आपको पे करना होगा, क्योंकि यहाँ पे तो गवर्नमेंट की प्रॉब्लम है, यहाँ पे तो ट्रैवल वालों की प्रॉब्लम नहीं है। ये तो ट्रैवल वाला तो आपका काम कर ही रहा था, ठीक है। किसी भी ट्रैवल वाले से आप आए हो तो उनसे बहस करने के बजाय उसका प्रॉब्लम का सॉल्व निकालने की सोचो। लड़ाई करना, झगड़ा करना, किसी से बहस करोगे आपकी परेशानी आपको और भारी पड़ जाएगी। आई होप कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। जो भी खबर होगी मैं आपको शेयर करता रहूंगा, छोटी छोटी खबर। हमारे साथ बने रहिए हमारे चैनल पे। अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और थोड़ा मेरा तबीयत डाउन लग रहा है, थोड़ा दुआ कीजिएगा, तबीयत थोड़ा मतलब कि बुखार टाइप से लग रहा है कल से ही रात से। तो मिलते हैं कल की वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। तो हमारे बहुत सारे भाई बोल रहे हैं जावेद भाई हम दुबई में क्वारंटाइन में हैं, क्या हम दुबई से सऊदी अरब आ सकते हैं, क्या ओपन है? तो मेरे भाई मैंने पिछली वीडियो में बोला कि दुबई से भी नहीं आ सकते, सब जगह से बंद है, ना आ सकते हैं ना जा सकते हैं। सऊदी अरब में जो यूरोपियन एयरलाइंस है उनको जाने की इजाजत है, बस वो अपने घर ले जाओ अपनी फ्लाइट को। अब दुबई की बात बोलोगे तो ये लो सऊदी एयरलाइंस का ट्वीट देखो, ये देखो लिखा हुआ इस पे, Emirates, Kuwait, Bahrain, Lebanon, Egypt, Syria, Iraq, Italian, Korea. इसमें और भी बहुत सारे देश जिनका नाम इसमें नहीं डाला गया, बट आपको पता है इमिराट्स मतलब कि यूनाइटेड अरब इमिरात। तो उन्होंने ना आ सकते हो ना जा सकते हो, आप दुबई में क्वारंटाइन में हो, आप चौदह दिन और क्वारंटाइन हो जाओ, ठीक है। अब चौदह दिन आपको और क्वारंटाइन रहना पड़ेगा, इसके बाद पता चलेगा आगे क्या होता है नहीं होता है। फिलहाल दो हफ्ते के लिए आपको और क्वारंटाइन रहना पड़ेगा वहां पे, क्योंकि ना आप इंडिया जा सकते हो वापस, ना आप अभी सऊदी अरब आ सकते हो। तो दुबई में इंतजार कीजिए भाई, इसके अलावा आपके पास कोई भी चांस नहीं है। अपना ख्याल रखिए भाई।